पाकिस्तान में खलबली मज़ गई और हर तरफ पक्ष और विपक्ष बन गया लोग अपनी अपनी सहूलियत के हिसाब से 370 की व्याख्या करने लगे है इसी कड़ी में पाकिस्तान की एक स्वतंत्र पत्रकार और कॉलमनिस्ट है नायला इनायत नायला इनायत ने भी कश्मीर को लेकर अपनी राय रखी और पाकिस्तान की परिशानी को बड़ी बारीकी से समझाया है यहाँ पर हम उनकी बातों को आप तक पहुचा रहे हैं कि आखिर नायला इनायत क्या कह रही है और उनके विचार क्या है जमु कश्मीर का विशेश दर्जा समाप्त करने और राज को केंद्र शासित प्रदेश बनाने का मोधी सरकार का फैसला पाकिस्तान में कश्मीर के ठेकेदारों के लिए चौकाने वाला है इस पर पाकिस्तान के प्रधानमंद्री इमरान खान और उनकी सरकार ने कश्मीर को लेकर कड़ी प्रतिक्रिया दी है और भारत को परिशान करने के लिए कई तरह के प्रतिबंध लगाए हैं जो कि भारत के लिहाद से नाकाफी है नाकाफी इसलिए कि इससे भारत पर कोई असर नहीं पड़ेगा अगर सच कहा जाए तो भारत के हाथो क्रिकेट में हारने पर पाकिस्तान में कहीं अधिक गंभीर प्रतिक्रियाएं देखने को मिलती है पर बड़ा सवाल ये है कि क्या इमरान खान की सरकार बगेर कश्मीर के चल सकती है क्योंकि कहते हैं कि हुकूमत पेट्रोल से नहीं कश्मीर कॉस से चलती है क्यूंकि पाकिस्तान के नेता हर पाकिस्तानी को कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का हिस्सा इसका सब्स बाग दिखा कर फायदा उठाते हैं पाकिस्तानी सेना ने खुद को सक्षम दिखाने के लिए भी कश्मीर का नाम लेकर फायदा उठाया पाकिस्तान जब से आजाद हुआ तभी से भारतिय कश्मीर को लेकर पुराने नेता से लेकर नए नेता सभी कश्मीर को भारत से छीनने का दावा करते रहें अभी भी करते हैं और पाकिस्तानी जनता को जन्म घुट्टी पिलाते रहते हैं कि भारत का कश्मीर हमारा है और हम उसे लेकर रहेंगे यही नहीं कश्मीर के गलत हालात को दिखा कर पाकिस्तानी जनता को आज तक गुमराह किया जाता रहा और फिर चुनाव में जनता से कश्मीर के नाम पर वोट मांगते रहें लेकिन सवाल उठता है कि कश्मीर को छोड़ क्या पाकिस्तान, शिया, एहमदिया, इसाई, हिंदू और पश्टून, बलूच, हजारा, मोहाजिर, अल्पसंख्यकों की चिंता की है? नहीं, लेकिन विश्व बिरादरी पर कश्मीर मुद्दे को लेकर दबाव डालने का काम जरूर किया है जो कि पिछले 70 सालों के दौरान संयुक्तराष्ट महसभा में किये गए प्रयासों के परिणामों से जाहिर है हाल के दिनों में विदेश नीती को लेकर पाकिस्तान को लगे जटके भी इसी बात की गवाही देते हैं मलेशा की प्रधान मंतरी महाथिर मुहम्मद से मदद मांगते वक इम्रान खान को याद नहीं रहा कि पाकिस्तान यात्रा के दौरान महाथिर ने दो टूक शब्दों में कहा था कि वे कशमीर मामले में किसी का पक्ष नहीं लेंगे उन्होंने पाकिस्तान को जलील करते वे कहा था कि मलेशिया इस वजह से सफल रहा है कि उसका अपने पडोसियों से कोई जगड़ा नहीं है तो आप समझ सकते हैं कि आखर पाकिस्तान अपनी बर्बादी की तरफ क्यों बढ़ रहा है वो अपनी जनता को छोड़ दूसरे की जनता, दूसरे की जमी और दूसरे के कानून को लेकर बौक लाया हुआ है अगर इतना ही पाकिस्तान की जनता, पाकिस्तान की समस्या, आतंकवाद जिसने पाकिस्तानी जनता को सबसे ज़ादा नुकसान पहुँचाया और विश्व बिरादरी से पाकिस्तान अलग हो गया और पाकिस्तानी जहां भी जाते हैं आतंकवात की वजह से शक की नजरों से उन्हें देखा जाता है अगर इस पर ध्यान दिया होता तो आज विश्व विरादरी में लात नहीं पढ़ती और सभी हमारे साथ खड़े होते लेकिन हमने ऐसा कुछ नहीं किया जिससे हम दूसरे से मदद मागे अब लग रहा है कि पाकिस्तान कश्मीर कश्मीर चिला कर कहीं मौत की तरफ तो नहीं बढ़ रहा अब आर्टिकल 370 और 35A बीते हुए इतिहास की बात हो जाने के बात उसके नकारात्मक प्रभावों से भी जम्मू कश्मीर जल्द बहार निकलेगा इसका मुझे पुरा विस्वास है भाई और बहनों नई व्यवस्था में केंद्र सरकार की ये प्रात्मित्ता रहेगी कि राज के कर्मचारियों को जिसमें जम्मू कश्मीर की पुलीश भी सामीर है उन सब को दूसरे केंद्र सास्रीत प्रदेश के कर्मचारियों और वहां की पुलीश के बराबर की सुविधाएं मिलें अभी केंद्र सास्रीत प्रदेशों में अनेक ऐसी वित्तिय सुविधाएं जैसे ल्टी सी हाउस रेंट अलाउंस बच्चों की शिक्षा के लिए एजुकेशन अलाउंस हेल स्कीम जैसी अनेक सुविधाएं दी जाती है जीन में से अधिकाउस जम्मू कश्मीर के कर्मचारियों को पुलीस परिवारों को नहीं मिलती है ऐसी सुविधाओं का तत्काल रिवियू कराकर जल्द ही जम्मु कश्मीर के कर्मचारियों को, पुलीसों को, उनके परिवार जनों को ये सुविधाएं महया कराई जाएगी साथियों बहुत जल्द ही जम्मु कश्मीर और लदाख में सभी केंद्रिये और राज्य के रिक्त पदों को भरने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी इससे स्थानिय नवजवानों को रोजगार के परियाप्त आवसर उपलब्द होंगे साथ ही केंद्र सरकार की पब्लिक सेक्टर युनिट्स और प्रावेट सेक्टर की बड़ी कम्पनियों को भी रोजगार के नए अवसर उपलब्द कराने के लिए प्रोथसाहित किया जाएगा इसके अलावा सेना और अर्दसाइनिक बलों द्वारा स्थानिय युवाओं की भरती के लिए रेलियों का आयोजन किया जाएगा सरकार द्वारा प्रदान मंत्री स्कॉलर्शिप युजना का भी विस्तार किया जाएगा ताकि जादा से जादा विद्यार्थियों को इसका लाब मिल सके जम्मु कश्मीर में राजस्व घाटा भी बहुत जादा है एक प्रकार से राजस्व घाटा बड़ी चिंता का विश्य होता है केंद्र सरकार ये भी सुनिश्चित करेगी कि इसके प्रभाव को कम किया जाएगा भाई और बहनों केंद्र सरकार ने अनुच्छे तिन सो हटाने के साथ ही अभी कुछ कालखन के लिए और मैं बताता हूं कुछ कालखन के लिए जम्मु कश्मीर को सीधे केंद्र सरकार के शासन में रखने का फैसला बहुत सोच समझ कर लिया है इसके पीछे की बजह समझना भी आपके लिए महत्वपूर है जबसे वहां गवर्नर रूल लगा है जम्मु कश्मीर का प्रसासन सीधे केंद्र सरकार के संपर्त में है इसकी बजह से बीते कुछ महिनों में वहां गुड़ गवर्नंस और डेवलप्मेंट का और बहतर प्रभाव जमीन पर दिखाई देने लगा है जो योजनाएं पहले सिर्फ कागजों में रह गई थी उन्हें अब जमीन पे उतारा जा रहा है दसकों से लटके हुए प्रोजेक्ट को नई गती मिल रही है हमने जम्मू कश्मीर प्रसाचन में एक नई कार्य संस्कृति लाने पारदर्शिता लाने का भर्षक प्रयास किया है इसका नतीजा है कि आयाएटी आयाएम एम्स हो तबाम साथ साथ इरिगेशन प्रोजेक्ट्स हो पावर प्रोजेक्ट्स हो या फिर करप्शन ब्यूरो एंटी करप्शन ब्यूरो इन सब के काम में तेजी आई है इसके अलावा वहां कनेक्टिविटी से जुड़े प्रोजेक्ट हो सडकों और नई रेल लाइनों का काम हो एर्पोर्ड का आधुनी करान हो सभी को तेज गती से आगे बढ़ाया जा रहा है साथियों हमारे देश का लोक तंत्र इतना मजबूत है लेकिन आप ये जानकर चौक जाएंगे कि जमू कश्मीर में दसकों से हजारों लाखों की संख्या में ऐसे भाईबें रहते हैं जिने लोग सभा के चुनाव में उसमें तो वोट डालने का अधिकार था लेकिन वो विदान सभा और वहां की पंचायत या महां की नगरपाली का या महां की महानगरपाली का न वो चुनाव में मद्दान कर सकते थे न चुनाव लड़ सकते थे यह वो लोग हैं जो 1947 में बट्वारे के बाद पाकिस्तान से भारत आये थे हिंदुस्तान के अरण राज्यों पे उनको सब अधिकार है अकेले जम्मू कश्मीर में नहीं है क्या इन लोगों के साथ अंधियां ऐसे ही चलता रहता है साथियों जम्मू कश्मीर के अपने भाईयों बहनों को मैं एक महत्वपुन बात और स्पष्ठ करना चाहता हूँ आपका जनप्रतिनिधी आपके द्वारा ही चुना जाएगा आपके बिच से ही आएगा जैसे पहले मले होते थे वैसे ही मले आगे भी होगे जैसे पहले कैबिनेट होती थी मंत्री परिशद होती थी वैसे ही मंत्री परिशद आगे भी होगी जैसे पहले आपके CM होते थे वैसे ही आगे भी आपके मुख्यमंत्री होंगे आपके CM होंगे साथियों मुझे पूरा विस्वास है कि इस नई व्यवस्था के तहट हम सब मिलकर आतंगबाद, अलगावबाद से जम्मु कश्वीर को मुक्त कराएंगे जब दर्ती का स्वर्ग हमारा जम्मु कश्मीर फिर एक बार विकास की नई उचाईयों को पार करके पूरे विश्व को आकरसित करने लगेगा नागरीकों के जीवन में इस अफ लिविंग बढ़ेगी नागरीकों को जो उनके हक का मिलना चाहिए वो बे रोग टोग मिलने लगए शाहचन प्रसाहचन की सारी व्यवस्ता जनहित कारियों को तेजी से आगे बढ़ाएगी तो मैं नहीं मानता कि केंद्र सासीत प्रदेश यूनियन टेरिटरी की व्यवस्ता जम्मु कश्मीर के अंदर चलाए रखने की ज़रुरत पढ़ेगी झाल